ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी के परिवार, Guruji today blessings में आपका स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले बड़े मंदिर वाले प्यारे से गुरुजी के सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सकें। अपना सत्संग गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपलोड करवाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना सत्संग ऑडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हमें भेज सकते हैं। जय गुरुजी। संगत जी, आज मैं अगर जो आज के सत्संग की बात करूँ ना, तो इस सत्संग में हर उस आदमी को अपने उस सवाल का जवाब मिलेगा जो गुरुजी से ये कहता है कि गुरुजी मैं ही क्यों, ये मुसीबत मेरे ऊपर ही क्यों आई, मैंने ऐसे क्या कर्म किए थे कि ये मुसीबत मेरे पे आई, मुझे ये तकलीफ़ झेलनी पड़ रही है। बहुत प्यारा सत्संग है महाराज का ये, और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया गुरुजी की बहुत ही ब्लेस संगत है। गुरुग्राम से चारू चिटकारा आंटी जी ने, हाँ जी, गुरुग्राम से चारू चिटकारा आंटी जी ने सत्संग हमारे साथ शेयर किया। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने गुरुजी से आज्ञा लेकर गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरुजी।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना। जय गुरुजी प्यारी साध संगत जी। आज गुरुजी ने बहुत सारे सत्संग सुनाए और याद करवाया कि उनमें से कुछ मिलती जुलती प्रॉब्लम्स मेरी भी थी, बहुत सारी थी। तो आज गुरुजी ने फिर से याद करवाया कि क्यों नहीं सत्संग शेयर करते। तो आज उनकी आज्ञा लेके मैं अपना सत्संग शेयर करती हूँ जो मुझे गुरुजी ने याद करवाया। और दो दिन पहले भी मुझे ड्रीम आया था जिसमें मुझे एक फेस दिखता है, बट मुझे नहीं पता, एक बहुत स्ट्रांग वॉइस आती है, जो जो तेरा कल्याण किया वो सत्संग सुनाओ, शेयर करो। तो जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। तो अभी जो दो तीन सत्संग मुझे याद आ रहे हैं, गुरुजी अपने आप ही अपने आप ही बुलवाएंगे और मैं वही बोलूं जो गुरुजी बुलवाएं। और भूल चुक माफ़ गुरुजी। तो मैं अपना सत्संग शेयर करती हूँ।
ये बहुत आ, कुछ सालों की आ, पहले की बात है। मैं आ, मेरा आ, बहुत ज़्यादा मुझे एसिडिटी का इशू होने लग गया था। मुझसे एसिडिटी इतनी ज़्यादा हो गई थी कि मुझसे आधी चपाती भी नहीं खाई जाती थी। और जब भी मैं कुछ भी गलत कुछ भी गलत मतलब कुछ भी नॉर्मल भी खाना खाती थी ना, तो मुझे ऐसा लगता था रात को मेरा हर बार पेट फूल जाता था। तो आ, मैं बहुत अनईजी होती थी और मैं बार बार अपने हस्बैंड को बोलती थी देखो मेरा पेट फूल रहा है। और मन में यही था, वाकई में ये था कि ज़रूर मेरे पेट के अंदर ना कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं जो कि मुझे पता नहीं चल रहा है, लेकिन आ, किसी को भी मैं बोल रही हूँ तो इतना ध्यान आ, मतलब सुना अनसुना भी हो रहा था, मिस हो रहा था, या हम एक अपनी लाइफ में चल रहे थे, हम बिज़ी थे या कुछ ना कुछ और करते रह रहे थे, बट इस चीज़ पे ध्यान इतना दिया नहीं जा रहा था। लेकिन एसिडिटी होने के बाद एसिडिटी इतनी सीवियर एसिड रिफ्लक्स होता था कि मैं जो भी खाना खाती थी तो वो मेरा आ, मतलब ऊपर तक आ जाता था, गले तक, और आ, मतलब इवन स्पिट भी करना पड़ता था, वो इतना ज़्यादा हो जाता था। तो हालांकि बहुत ध्यान रख रही थी कि खाना मैं रात को ना खाऊं, और कुछ टाइम तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे दालों से प्रॉब्लम होती है। और गुरुजी ने मुझे धीरे धीरे मेरी डाइट में ऐसे चेंज करे गुरुजी ने कि सत्संग सुनाए जिसमें चावल बंद करवा दिए गुरुजी ने, तो चावल खाना बंद किया। फिर धीरे धीरे मेरे को मेरी एक आयुर्वेदिक डॉक्टर थी, फ्रेंड थी वो मेरी, और उसने मुझसे पूछा कि तुम अपना पूरा मुझे मॉर्निंग से इवनिंग का पूरा रूटीन बताओ। तो मैंने अपना रूटीन बताया। उन्होंने धीरे धीरे मुझे सारा प्रिजर्वेटिव्स वाला फूड बंद करवाया और मुझे सब्स्टिट्यूट्स दिए, ब्रेड बंद करवा दी। तो धीरे धीरे बहुत सारी चीज़ें बंद करवाई, चेंज करी, पूरी लाइफस्टाइल चेंज किया। मुझे गरम नींबू पानी से एसिडिटी हो जाती थी, जो हम सुबह पतले होने के लिए मैं ट्राई करती थी कि हनी वाला गरम नींबू पानी पीऊँ, लेकिन मुझे एसिडिटी हो जाती थी उससे भी। Then she replaced it with amla juice. तो मुझे हर चीज़ों के उन्होंने सब्स्टिट्यूट दिए, थोड़ी लाइफ बेटर हुई। बट एसिडिटी इतनी ज़्यादा हो गई थी कि मुझे मैंने होम्योपैथिक मेडिसिन्स भी बीच में ली, जिसमें मुझे उन आंटी ने बताया, डॉक्टर ने बताया कि आ, ये ये अच्छा नहीं है, एसिड ऐसे वापस आना is not right at all. तो she also gave me some medicines, मैंने कुछ देर वो ली, लेकिन इतना ज़्यादा हो गया था कि मुझे वर्टिगो भी होने लग गया था। और वर्टिगो में मुझे बस लेटे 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 भी ऐसे होता था जैसे चक्कर आ रहे हैं। लेट के जनरली आराम मिल जाता है, लेकिन वो वीडियो रील की तरह चलता ही रहता था।
तो वहाँ जब हॉस्पिटल गए, इतना ज़्यादा हो गया था एक दिन कि अंकल मुझे हॉस्पिटल लेके गए और then we got to know this is all because of acidity. तो वो इतना ज़्यादा एसिडिटी हो गई थी। तो गुरुजी कैसे आपको आ, ऐसे कनेक्ट करते हैं लोगों से, या ऐसी हेल्प कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में आ जाती है। जैसे मेरी वो डॉक्टर फ्रेंड थी जिसने मुझे हेल्प किया, प्लस आ, आ, मैं हर बार गुरुजी से अरदास करती थी कि गुरुजी मुझे नहीं पता ये मुझे क्या होता है, लेकिन मुझे बड़ी दिक्कत होती है, मैं कुछ भी खाती हूँ मेरा पे, पेट फूल जाता है। तो मैं हमेशा गुरुजी का जल प्रसाद पीती रहती थी, पीती रहती थी। कुछ देर, कुछ टाइम तक तो मैंने रेगुलरली बहुत बहुत पिया, लेकिन अब फिर गुरुजी याद करवा रहे हैं कि मुझे वो पीना है। और साथ में कि गुरुजी का वचन भी है, गुरुजी कहते हैं खूब पानी पीता करो, खूब पानी पिया करो। तो हम लोगों को खूब पानी पीना है, वो हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। और गुरुजी ने आ, मतलब मैं आ, पेट पे इतना ज़्यादा मुझे दिक्कत होती थी जब फूलता था, तो मैं गुरुजी का चंदन का टीका अपने पूरे पेट पे लगा लेती थी। और गुरुजी ने वो धीरे धीरे मेरी सारी प्रॉब्लम्स दूर करी। आधा चपाती भी जो नहीं खाई जाती थी, आज गुरुजी मतलब मैंने सब बंद कर दिया था। बेकार का खाना तो बिल्कुल ही बंद कर दिया था कि फ्राइड नहीं खाना, गलत नहीं खाना, मैदा नहीं खाना। तो ये सारी चीज़ें मैंने धीरे धीरे कम कर दी थी। मन करता था कभी कभार, लेकिन मेरे को इमीडिएटली मेरा पेट फूल जाता था या मुझे कोई दिक्कत महसूस होनी शुरू हो जाती थी, बर्निंग या एसिडिटी, या मैं अपना ऊपर चेस्ट रब करना शुरू कर देती थी लेफ्ट में। तो वो वो सब गुरुजी ने इतना प्यारा, गुरुजी ने मुझे बिल्कुल ठीक कर दिया कि आज मैं प्रॉपरली लंगर प्रसाद भी लेती हूँ, एंजॉय करती हूँ गुरुजी का लंगर प्रसाद। और गुरुजी की तो मौज में रहती हूँ, गुरुजी इतना अच्छा लंगर प्रसाद खिलाते हैं, तो यमी भी होता है बहुत। तो जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना। ये गुरुजी ने आज एक सत्संग सुनाया आंटी का, जिनका बिल्कुल सेम टू सेम सत्संग था। उन्होंने बताया कि उनका कैसे पेट फूल जाता था, तो गुरुजी ने मुझे याद करवाया कि क्यों सोनू तेरा भी पेट फूल जाता था ना। तो फिर मुझे याद आया कि हाँ जी गुरुजी, ये तो मेरी प्रॉब्लम थी इतनी बड़ी और मैंने ये सत्संग कभी शेयर ही नहीं किया। तो मेरा मन किया कि मैं गुरुजी ये शेयर करती हूँ ज़रूर। तो गुरुजी ने चावल भी बंद करवाए, चावल भी बंद हो गए मेरे। और आ, आ, ये सत्संग सुनाया, साथ में उन आंटी का सत्संग जिसमें सुनाया, और आज गुरुजी मुझे वो मैसेज दे रहे हैं कि वही सेम सत्संग, बिल्कुल सेम टू सेम सत्संग और साथ में पपीता खाने के लिए। गुरुजी ने पपीता, उन आंटी को पपीता ब्लेस किया और पपीता खिलाया, उनको ड्रीम दर्शन में पपीता दिया। तो I take it as my message कि पपीता खाना चाहिए। और गुरुजी तो वैसे भी कहते हैं कौड़ी चीज़ें खानी चाहिए थी हैं, वो सेहत के लिए अच्छी होती हैं। करेले, नीम, हल्दी, ये सारी चीज़ें बहुत बहुत ज़रूरी हैं। तो जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना ये सत्संग शेयर करवाने के लिए जो आज आपने उन आंटी के थ्रू मुझे याद करवाया। इसी के साथ एक और सत्संग मैं शेयर कर रही हूँ जो उन्हीं आंटी का सत्संग है जो आंटी ने शेयर किया कि मैं बहुत ज़्यादा वो डिप्रेशन में थी और वो भूल ही गई थी कि हंसना कैसे होता है। इसी से मिलता जुलता मेरा सत्संग है और उन्होंने साथ में ये ऐड किया कि मुझे पता ही नहीं कि खुशियाँ क्या होती हैं। And she she had a beautiful smile और वो कहते कि मेरा कुछ सालों के बाद इतना डिप्रेशन हुआ कि खुशियाँ ही मैं भूल गई कि खुशियाँ क्या होती है। इसी से मिलता जुलता मेरा सत्संग है जो गुरुजी ने आज मुझे उन आंटी का सत्संग सुना के ये प्रेरित किया कि मैं भी अपना सत्संग शेयर करूं, क्योंकि आ, मेरे फेस पे जब बेल्स पैलेसी हो गई थी तो आ, तो मैं बहुत मैं I was just twenty three और मुझे लगता था कि खुशियाँ मुझसे बहुत दूर की दूर चले गई हैं और स्माइल मेरी ख़राब हो गई थी। एंड जब when I was twenty three और I was carrying my first child, it was my seventh month, हम डिनर के लिए बाहर गए and my husband gave me a compliment that you have a beautiful smile, and next day morning the smile was gone and I was shattered completely. मैं मैं सब भूल गई थी कि खुश रहना क्या होता है, खुशी किसे बोलते हैं। आज गुरुजी ने वही सत्संग बिल्कुल बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही, वही शब्दों में, वही फीलिंग्स में वो सत्संग सुनाया और उसके बाद मैंने कभी अपनी स्माइल नहीं देखी प्रॉपरली। आज भी वो गुरुजी की मेहर से, गुरुजी कहते हैं ना नब्बे परसेंट तो मैं काट देता हूँ, दस परसेंट तुमको भुगतनी होती हैं, तुम्हें काटनी होती हैं। तो वो वो अभी भी रेसिड्यू रह गया था। तो आज सत्संग सुन के फिर गुरुजी ने ये सत्संग शेयर करने के लिए बोला कि ये सत्संग शेयर करना है। और फिर गुरुजी ने एक बारी आ, Guruji के साथ जो कनेक्शन है हमारा गुरुजी ही जानते हैं वो कब से है, कितने जन्मों से है। क्योंकि जब हम, हमको एहसास होता है गुरुजी की प्रेजेंस का, वो वही वक्त होता है जब हम बिल्कुल एंड ऑफ द टनल पहुंच जाते हैं, जब हमें जहाँ से कुछ भी और दिखता नहीं। तो मेरी लाइफ में भी बहुत लाइफ मेरी अपसाइड डाउन हो गई थी और कुछ और इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई थी कि बस प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स थी। तो मैं ऐसे ही आसमान की तरफ देखते हुए कहती थी कि हे रब कहाँ हो आप, हे भगवान आप कहाँ हो, मुझे पता है कि आप हो, लेकिन जब भी मैं आपसे मिलूंगी ना, मैं आपसे पूछूंगी कि गुरुजी रब भी ऐसा हुआ क्यों, ऐसा क्यों हुआ गुरुजी, ऐसा। मैं तब तो गुरुजी से कनेक्टेड नहीं थे तो कि रब ज़रूर है, लेकिन रब से ज़रूर मिलके मैं पूछूंगी कि ऐसा क्यों हुआ, मेरी स्माइल क्यों ले ली वापस, मुझे दे के वापस क्यों ले ली, और अगर दे अगर लेनी थी तो मुझे दी क्यों। तो बहुत सारे क्वेश्चंस थे। और स्माइल मेरी अभी भी काफ़ी गुरुजी ने बहुत फिजियोथेरेपी करवाई और स्टीरॉइड्स मैंने डिलीवरी के बाद लिए तो थोड़ा सा बेटर हो गई, लेकिन गुरुजी जानते हैं, उन्हीं को पता है कि आ, उनको कब क्या किसको कहाँ कैसे ब्लेस करना है। तो it's his blessings always. So Guruji ने मेरा थोड़ा थोड़ा करके मेरा केनाइन टूथ दिखना शुरू हुआ, हल्की हल्की स्माइल बेटर हुई। तो आज भी अभी भी थोड़ा सा अभी कभी कभी लगता है, लेकिन गुरुजी की मेहर से मुझे पता है गुरुजी वो भी ठीक कर देंगे। तो अनंतम शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना। और आज उन आंटी का सत्संग सुनाया जहाँ पे गुरुजी ने मुझे याद करवाया कि ये सत्संग भी तेरा था और ये सत्संग बिल्कुल वही तो वही है, बिल्कुल सेम, और तू भी शेयर कर। तो आज मैं गुरुजी की आज्ञा लेके मैं ये सत्संग शेयर किया। और जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। आ, पता ही नहीं चला गुरुजी के साथ जुड़ने के बाद गुरुजी ने जैसे वो जो मायूसियाँ थी, जो आ, बिल्कुल चुपचाप हो गई थी मैं लाइफ में, किसी से मिलती नहीं थी, किसी से बात नहीं करती थी, वो गुरुजी के आने के बाद लाइफ में गुरुजी ने मुझे और स्ट्रांग बनाया, बोल्ड बनाया। गुरुजी ने मुझे मुझे बस जीना सिखाया। गुरुजी आज भी सिखा रहे हैं मुझे कि ज़िंदगी बहुत सुंदर है, उसको जीना है, हंस के जीना है। और बहुत सुंदर तरीके से गुरुजी कहीं ना कहीं अपनी प्रेजेंस ज़रूर फील करवाते रहे और करवाते हैं और करवाते रहेंगे गुरुजी। और मुझे बहुत सुंदर लगता है जब गुरुजी किसी ना किसी फॉर्म में आंसर देते हैं। तो आ, जब हम आ, जो क्वेश्चन हमारे मन में होता है और उसी का कुछ ना कुछ मैसेज बन के या कोई ना कोई किसी का कोई ऐसा सत्संग आ जाता है जिसमें आपको गुरुजी पूरा आपका आंसर देते हैं। उसके बाद गुरुजी ने पूरा लाइफ मेरी टर्न करी और कैसे धीरे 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 आज भी गुरुजी मुझे संभाल रहे हैं और गुरुजी ने मेरी सोच बदली, कैसे वो नेगेटिविटी आ गई थी और उस नेगेटिविटी को कैसे गुरुजी ने पॉजिटिविटी की तरफ कन्वर्ट किया। जैसे वो स्केल के ऊपर माइनस रीडिंग्स होती हैं, ज़ीरो होती है, प्लस होती हैं, तो हमारे अंदर इतने विकार होते हैं, हमारे अंदर इतने नेगेटिविटी होती है कि हर चीज़ को टाइम लगता है। गुरुजी ने यही सिखाया कि हर चीज़ का एक वक्त है, हर चीज़ एक टाइम से होगी, ना वो फास्ट फॉरवर्ड होगी, ना ही कोई लाइफ में शॉर्टकट्स हैं। तो गुरुजी ने सिखाया सब्र क्या होता है, श्रद्धा क्या होता है, सबूरी क्या होती है, सिमरन क्या होता है, सेवा क्या होता है। गुरुजी ने धीरे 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 माइनस की रीडिंग्स माइनस फाइव से minus four, minus three, minus two, minus one, zero. फिर गुरुजी ने सब, गुरुजी कहते हैं ना, सबसे पहले मैं थाडा भांडा साफ करदा, फिर थाडे भांडे के अंदर फिर मैं अपनी blessings डालता हूँ। तो गुरुजी कहते हैं कि तुम तो कीचड़ में हो और तुम ये प्रे क्या करो, गुरुजी मुझे कीचड़ से बाहर निकालो। तो हम इतने विकारों से घिरे हुए हैं कि अनजाने अनजाने में भी हमसे भूल हो जाती है। तो गुरुजी से हमेशा अपने अप, अप, आ, बख्श, बख्श, बख्शना मांगना चाहिए गुरुजी से कि गुरुजी सानू बख्शो, असी चंगे माड़े गुरुजी सानू बख्शो। तो गुरुजी को हमेशा ये कहना चाहिए, गुरुजी हमें कीचड़ से आप ही निकालोगे, आप ही निकालो। तो जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। उसी तरह से गुरुजी ने मुझे मेरी सोच बदली, पर्सपेक्टिव लाइफ का बदला कि लाइफ को देखने के और दूसरे तरीके भी होते हैं, सिर्फ मैं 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 नहीं होता है। Life is beyond that, life is much much better. मुझे वो सिखाया कि कल अगर आज फेस पे प्रॉब्लम थी, अगर पूरी बॉडी पे प्रॉब्लम होती, तो गुरुजी ने उसका भी शुक्राना करना सिखाया। गुरुजी ने सिखाया कि हाफ एम्प्टी नहीं देखना है, हाफ फुल देखना है ग्लास। तो गुरुजी का बहुत बेअंत शुक्राना। नज़रिया बदला लाइफ को देखने का, लोगों को देखने का, संगत से प्यार सिखाया, संगत परिवार बनाया, संगत से मिलवाया।
मेरा डर निकाला, मेरे को सब संगत से बात करवाई जहाँ पे कोई आपको जज नहीं करता है, सब एक ही भाव से, प्यार से, मोहब्बत से एक दूसरे की वैल्यूज़ समझते हैं, एक दूसरे को सत्कार देते हैं, एक दूसरे को प्यार देते हैं और रिस्पेक्ट देते हैं। तो जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी, हमें उभारने के लिए, हमारे अंग संग रहने के लिए गुरुजी शुक्राना, बहुत बहुत शुक्राना। जे तू ना फड़दा बांह असां रुल जाना सी, सानू किथे ना मिलदा ठां असां रुल जाना सी। गुरुजी बहुत बहुत शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी।